Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको बताऊंगी E-waste के बारे में, यानी कि electronic waste के बारे में। तो जैसा कि आप सबने देखा होगा, जो electronic waste रहते हैं उनका क्या किया जाए। अब पहले क्या होता था, electronic waste का जो रिसाइकलिंग प्रोसेस था वो नहीं बना हुआ था। तो क्या होता था, ये सारा जो वेस्ट है वो रखा रहता था और रखा रखा सड़ना शुरू हो जाता था, ठीक है। तो ये क्या है, हार्मफुल है। तो अब क्या किया है, अकॉर्डिंग टू 2011 के रूल्स के अकॉर्डिंग अब इसके कुछ रूल्स बने हैं, उसके अकॉर्डिंग E-waste जितना भी रहता है, electronic waste जितना भी रहता है, उसको उस तरीके से क्या किया जाता है, रिसाइकल किया जाता है। और अगर आप reuse करना चाहते हैं तो वो आप reuse भी कर सकते हैं। तो E-waste क्या होता है? E-waste यानी कि electronic waste, ठीक है। Electronic waste मतलब जो भी हमारी चीज़ें होती हैं, electrical चीज़ें, जैसे कि कंप्यूटर, लैपटॉप, मोबाइल फ़ोन और जो भी electronic waste रहते हैं, वो सारी चीज़ों के बारे में यहाँ बात कर रहे हैं कि ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, रीयूजेबल हो सकती हैं और ये रिसाइकलेबल भी रहती हैं। तो इन सारी चीज़ों को हम रिसाइकल कर सकते हैं। तो यही इसमें बताया गया है 2011 के रूल्स के अकॉर्डिंग कि इसमें आप अगर रिसाइकल करते हैं और फिर यूज़ करते हैं तो ये चीज़ें क्या हैं, हमारे इन्वायरमेंट को हार्म नहीं करेंगी। तो उसी के ऊपर कुछ रूल्स बने हैं, तो उन रूल्स में क्या-क्या बताया गया है ये मैं आपको बताती हूँ। तो जब पहली बार जब मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट और फॉरेस्ट है, उनने ये देखा कि जो E-waste है उसके वजह से इन्वायरमेंट को हार्म हो रहा है, तो इसके ऊपर मैनेजमेंट और हैंडलिंग के लिए कुछ रूल्स बनाए गए, जो कि बनाए गए 2011 में, ठीक है। ये रूल्स आ गए, फॉलो होना शुरू हुए फर्स्ट मई को 2012 में, ठीक है। E-waste का पूरा पूरा जो रूल्स है वो सिर्फ इसीलिए बनाए गए थे, पूरे पूरा जो रूल्स था वो इसीलिए बनाया गया कि उसका मैनेजमेंट हम कैसे करें E-waste का और उसकी हैंडलिंग कैसे करें, इसलिए ये रूल बनाए गए थे कि फिर जब रूल बनाए गए तो उसमें ये निकल के आया कि हम उसे रिसाइकल करके री रिड्यूसिंग कर सकते हैं, उसकी रीयूजिंग कर सकते हैं अपनी कंट्री में ही, ठीक है। तो इसलिए ये E-waste रूल बनाए गए हैं ताकि कोई भी चीज़ इन्वायरमेंट को हार्म ना कर सके। ये E-waste का जो रूल था वो क्यों निकाला गया, क्योंकि ऐसा देखा जा रहा था कि जो E-waste है वो डैमेज कर रहा है चीज़ों को, इफ़ेक्ट कर रहा है हमारे इन्वायरमेंट को, हमारे ह्यूमन बींग्स को, ह्यूमन हेल्थ पर ये इम्पैक्ट डाल रहा है, इस वजह से ये रूल निकाला गया। E-waste जो है वो क्या कर रहा था, जो ह्यूमन हेल्थ है उसको इफ़ेक्ट कर रहा था, जैसे कि इन्फ्लेमेशन होना, जैसे कि सूजन आ जाना, ठीक है, और, और स्ट्रेस पैदा करना उनमें, और पॉसिबली एक कैंसर जैसी बीमारी भी हो सकती थी उससे, और हार्ट डिसीज़ भी हो सकती थी। इसलिए क्या किया गया, इस चीज़ों को जब देखा गया तो इस तरीके का रूल उन्हें लाना पड़ा कि कोई भी E-waste मटेरियल जो है वो ऐसे ना रहे जिसकी वजह से इन्वायरमेंट को हार्म हो और फिर वो ह्यूमन हेल्थ पर भी इफ़ेक्ट करे। तो इसलिए ये रूल लाया गया कि हम उसे कैसे मैनेज कर सकते हैं और हैंडल कर सकते हैं E-waste को सारे।
अब क्या किया गया, जब ये रूल निकला तो अब मटेरियल जो E-waste जो है उसे तो रिसाइकिल करना है हमें, तो हमने क्या किया, उसका एसिड बाथ कराना शुरू किया। जो भी मटेरियल रहता है उसको सोक करके, मतलब भिगो के एसिड में, और उसके बाद उसको पूरा मटेरियल जो है सोक करने के बाद उसे रिसाइकिल कर देना, मतलब दोबारा से आ, किसी और मटेरियल की बॉडी में उसे बना देना। तो इस तरीके से इसका रिसाइकलिंग करना शुरू हुआ। फिर उसके बाद क्या हुआ, कुछ कंपनी ने इसमें इम्प्लीमेंटेशन किया, ठीक है। तो कुछ कंपनीज़ की पॉलिसी के अकॉर्डिंग कंज्यूमर्स के रिसाइकलिंग जो थी वो फ्री में देते थे। कुछ कंपनी ये था कि अपनी पॉलिसी के अकॉर्डिंग रिसाइकलिंग पॉलिसी जो है बना रखी थी उन्हें कि हम फ्री में करके देंगे। तो इससे क्या हुआ, बहुत फ़ायदा हुआ लोगों को, और इसकी वजह से अब E-waste मटेरियल जो हैं तो वो इस तरीके से अब नहीं आसानी से देखने को मिलता है इधर उधर पड़ा हुआ, क्योंकि अब इसकी जो प्रोसेस है वो अच्छी खासी बन गई है और इजीली हम रिसाइकल करवा सकते हैं इसको। तो इससे ये हुआ कि हमने हमने अपनी ग्लोबल गाइडलाइंस को फॉलो किया और मैनेजमेंट किया पूरे E-waste का, और कोई भी प्रोडक्ट जो है उसका हमने इस तरीके से यूज़ नहीं किया कि वो किसी भी इन्वायरमेंट को हार्म करे। उसकी पैकेजिंग की हमने रिसाइकल करने के बाद उसके डॉक्यूमेंटेशन किया कि हमने इस मटेरियल को इस टाइम पे रिसाइकल किया था, कोई भी मटेरियल ऐसा फालतू नहीं रखा गया था। तो इस तरीके से क्या है, डॉक्यूमेंटेशन भी मेंटेन किया इन कंपनी ने, इंडस्ट्रीज़ ने, ताकि कोई भी हम मटेरियल रिसाइकल कर रहे हैं तो हमारे पास प्रूफ भी तो होना चाहिए ना कि हमने रिसाइकल किया था इस मटेरियल को। तो क्या है, पूरे जो गाइडलाइंस फॉलो की गई उस रूल के अकॉर्डिंग, और जो भी E-waste मटेरियल था वो इस तरीके से रिसाइकल और यूज़ में लिया गया कि किसी भी चीज़ को हार्म ना हो, ना ह्यूमन हेल्थ को, ना ही इन्वायरमेंट को, ठीक है। तो इस इस तरीके से जो प्रोसीजर है उसे फॉलो करने से यही हमें बेनिफिट हुआ कि जो भी वेस्ट मटेरियल है वो इन्वायरमेंट को हार्म ना करे, ठीक है। तो फिर हमने जब ये करना शुरू किया तो हमें कुछ बेनिफिट्स भी हुए। क्या क्या बेनिफिट्स हुए, अब देखिए, अगर हम E-waste जो है वो ठीक से नहीं मेंटेन करते, नहीं हैंडलिंग करते उसकी, तो क्या होता, हमारे इन्वायरमेंट को हार्म होता, ग्रीनरी कहीं ना कहीं कम हो जाती और भी बहुत सारे नुकसान हो सकते थे। पर जब ये रिसाइकलिंग शुरू की गई तो हम हमने अपने इन्वायरमेंट को बचाया, साथ ही ह्यूमन हेल्थ को बचाया, उसको ठीक तरीके से रिसाइकलिंग करवा के, सेफ डिस्पोजल करवा के उसका, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक गुड्स जितने भी होते हैं उन सारी चीज़ों को हमने रिसाइकल भी किया और नई नई चीज़ें भी आई, ठीक है। ऐसा नहीं कि कोई भी काम रुक रहा हो, दोनों चीज़ें हमने मेंटेन की। हमारी इन्वायरमेंटल साउंड उसे इनोवेटिव भी बनाया, इकोनॉमिक Electronic Waste जो है उसे रिसाइकलिंग का सॉल्यूशन भी हमने निकाला, एक सारी चीज़ें हमने फॉलो की, सारा मैनेजमेंट किया E-waste का और हमारे एनवायरमेंटल को एकदम फ्रेंडली मैनर से ट्रीट किया। तो इससे क्या हुआ कि जो भी हमारा इन्वायरमेंट है और वो पूरी तरीके से सेफ़ रहे, क्योंकि जब भी हम कोई बड़ी वर्क प्लेस पर काम कर रहे हैं, कोई भी इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, तो ये तो है कि हमें अपनी इंडस्ट्री को बेनिफिट्स दिलाने हैं, हमें खुद जो भी हमारी कंपनी है उसको ऊंचाइयों पर पहुंचाना है, पर ये भी हमें देखना होगा साथ ही कि जो भी वेस्टेज निकल रहे हैं उसको भी हमें ठीक से हैंडल करना है। ऐसा नहीं है कि अपनी जो इंडस्ट्री है उसको बस प्रोडक्शन हमने निकाला और काम किया और हो गया, ऐसा नहीं है, हमें पूरा पूरा ध्यान रखना होता है। इसीलिए एस एच ई जो डिपार्टमेंट है वो इन सब पे ध्यान देता है, वो सेफ्टी पर भी देखेगा, वो हेल्थ पर भी देखेगा, वो इन्वायरमेंट पे देखेगा, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ें मेंटेन करके चलनी होती हैं, इसलिए ये छोटे छोटे रूल्स कुछ निकालेगा, जैसे E-waste मैनेजमेंट हो गया, प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट हो गया, ये सारी चीज़ें इसीलिए की गई कि ताकि हर एक चीज़ को ढंग से हैंडल किया जाए, ठीक से हैंडल किया जाए, एक तरीके से हैंडल किया जाए जिससे कुछ भी हार्म ना हो। जैसे कि हज़ार्डियस वेस्ट के बारे में बात की थी, तो इस तरीके से क्या होता है, कोई भी चीज़ वेस्ट मटेरियल जो रहती है वो इधर उधर रखने से अच्छा हम उसे रिसाइकल करें या रीयूज़ करें। तो रिसाइकल और रीयूज़ करने से क्या होगा, हमें बेनिफिट उससे भी मिलेगा ना, और साथ ही हमारे एनवायरनमेंट को भी हार्म नहीं होगा। तो इसलिए ये रूल्स बनाए गए थे। तो ये E-waste जो है, electronic waste यानी कि इसके बारे में आज थोड़ा मैंने आपको बताया। So thank you.